Rajasthan में Lok Sabha Chunav के दौरान पहली बार Ashok Gehlot और Sachin Pilot एक मंच पर साथ आए। पूरी कांग्रेस एकजुट दिखाई दी। कांग्रेस के प्रत्याशी करण सिंह उचियारड़ा के पक्ष में आयोजित नामांकन सभा में कांग्रेस की एकजुटता नजर आई। विधानसभा चुनाव के बाद पहली बार ही एक मंच पर प्रदेश अध्यक्ष Govind Singh Dotasra, प्रभारी Sukhjinder Singh Randhawa, पूर्व सीएम Ashok Gehlot, पूर्व डिप्टी सीएम Sachin Pilot और नेता प्रतिपक्ष टीमाराम जूली एक साथ नजर आए। सभी ने कहा, हम सब ने मिलकर करण सिंह को मैदान में उतारा है। पूरी कांग्रेस को एकजुट होकर इनका साथ देना है और चुनाव जीतकर दिल्ली भेजना है। सियासी जानकारों का कहना है कि जब गहलोत सीएम थे तो Gajendra Singh Shekhawat काफी आक्रामक हुआ करते थे। पायलट पर मिलीभगत के आरोप लगे थे। यही वजह है कि पायलट ने एक मंच पर आकर एकजुटता का संदेश दिया। अब सियासी जानकारों का कहना है कि पायलट ने यह संदेश दिया है कि शेखावत पहले भी उनके सियासी विरोधी थे और आज भी हैं, जबकि गहलोत के अपने गृह जिले में पायलट के साथ मंच पर आना जरूरी था। ऐसा नहीं होने पर बीजेपी इसे मुद्दा बना सकती थी। सियासी जानकारों का कहना है कि करण सिंह पायलट कैंप के माने जाते हैं, लेकिन गहलोत भी उनके पक्ष में जमकर प्रचार कर रहे हैं। शेखावत कांटे के मुकाबले में फंसे हुए हैं। सियासी जानकारों का कहना है कि गहलोत और पायलट समझ गए हैं कि एकजुट रहने में फायदा है। बीजेपी को एकजुट होकर ही हराया जा सकता है। कांग्रेस आलाकमान का सख्त मैसेज है कि सभी एकजुट रहें। वहीं पूर्व डिप्टी सीएम Sachin Pilot ने कहा, करण सिंह का चयन हम सबने मिलकर किया है। बहुत सोच समझकर उम्मीदवार का चयन किया गया है। यहाँ कार्यकर्ताओं में जो ऊर्जा है, इससे लग रहा है कि कांग्रेस जोधपुर में इतिहास रचने जा रही है। आज आचार संहिता के बीच कांग्रेस के खाते सीज कर दिए गए हैं। इस बार हवा बदल रही है, इसीलिए सबको पुरानी बातें भूलकर कांग्रेस को चुनाव जिताना है। वहीं पूर्व सीएम Ashok Gehlot ने कहा, आज जो उत्साह यहां नजर आ रहा है, ऐसा ही उत्साह था जब उन्होंने पहला चुनाव लोकसभा में लड़ा। आज वही दृश्य देखने को मिल रहा है। गहलोत ने कहा कि हम सब ने मिलकर एक मजबूत उम्मीदवार आपको दिया है। इन्होंने जो भी कहा है दिल से कहा है, ऐसे आदमी का साथ देकर उन्हें जिताना है।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.